करो ऐसा। किसान साथियों नमस्कार, आप सबका हार्दिक स्वागत है Amazing Kisan के यूट्यूब चैनल में। ये है काला सोना। काला सोना हम इसे कहते हैं कि ये किसी भी मिट्टी के लिए बहुत आवश्यक तत्व है और जो ऑर्गेनिक कार्बन यानी जैविक कार्बन हमारी ज़मीन को चाहिए, ये सबसे अच्छा स्रोत है। जैसा मैंने मिट्टी की जांच की वीडियो में बताया था कि बिना इसके न तो आपके खेत की ऑर्गेनिक कार्बन अच्छी हो सकती, और जब ऑर्गेनिक कार्बन अच्छी नहीं होगी तो उसमें जो सूक्ष्म जीव हैं वो भी नहीं होंगे और जो आप केमिकल फर्टिलाइजर दे रहे हैं उसकी पूरी मात्रा नहीं मिलेगी। हम लगभग 8 से 10 ट्रॉली हर माह ये खाद बनाते हैं। अगर हम कहें तो साधारणतः गोबर को सड़ाने में, उसका पूर्ण रूप से परिष्कृत खाद बनाने में आपको कम से कम 6 महीने लगते हैं, लेकिन हम यहाँ कृपाल सागर में लेते हैं कुल 45 दिन। हम क्या करते हैं और इसमें क्या-क्या मिलाते हैं, आइए मैं आपको दिखाता हूँ। ये जो है सबसे पहले हमारे पास बहुत अधिक मात्रा में प्रति माह आता है, इसे खुम्बा बोलते हैं, यानी कि जो हमारा मशरूम का प्लांट है और जिसमें मशरूम उगाए जाते हैं वो आता है, जिसमें के जो भूस होता है, जिसे गेहूं का भूसा बोलते हैं, उसमें कुछ न्यूट्रिएंट भी होते हैं और उसमें कुछ केमिकल फर्टिलाइजर भी मिलाए जाते हैं, जिन्हें प्रयोग कर हम मशरूम उगाते हैं। तो जो उसका वेस्ट आता है ये होता है हमारा एक तत्व जो हम इसमें मिलाते हैं। दूसरा होता है ये, ये गोबर। ये जो हमारे पास गाय भैंस हैं, तो हमारे यहाँ इस प्रकार देखिए, ये आज अभी अभी का ताजा गोबर है जो यहाँ पर आया है। तो दूसरा होता है ये गोबर हमारे पास में, तो हम इसको इस तरह से यहाँ पर इकट्ठा कराते हैं और लगभग एक सप्ताह तक इसको इकट्ठा करा लेते हैं। आइए तीसरी चीज दिखाता हूं मैं। किसान साथियों, हमारे पास पेड़ और फूल बहुत हैं और इनसे लगातार वेस्ट निकलता रहता है। रोज के रोज प्रतिदिन ये वेस्ट हमारा इन पत्तों के रूप में यहाँ पर आता है, जो कि पोटाश का एक बहुत अच्छा स्रोत है और हम कह सकते हैं कार्बन का भी स्रोत है। ये तीन चीजें मिलकर, जानवरों का गोबर, खुम्बा यानी मशरूम का वेस्ट और तीसरा ये पत्तियां, ये सब मिलकर हमारे इस फार्म पर आते हैं। ये हमारी एक जगह है, आप जरा चारों तरफ देखिए, घुमा दो चारों तरफ को, हाँ धीरे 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 धीरे।
अब हम क्या करते हैं इसको कि आज हमने इसमें ये पत्ते, गोबर और जो मशरूम का वेस्ट है वो मिलाया है। अभी जो मेरे लड़के हैं वो इसको समतल कर देंगे और इसका पहला सिद्धांत ये है कि ये तीन फुट कम से कम ऊंचा आपको रखना है। चौड़ाई और लंबाई आप अपनी सुविधा अनुसार कर, कर लीजिए। आइए मैं दिखाता हूं कि किस प्रकार इसका बेड बनाना है। अब देखिए कि ये जो हमने इकट्ठा किया है इसमें अगर आप ध्यान से देखेंगे तो ये पत्ते भी दिखाई दे रहे हैं ऊपर की तरफ, और खुम्बा भी है और गोबर भी है, जिसे जेसीबी की सहायता से हमने मिलवाया है और इसे लगभग तीन फुट ऊंचा किया है। इस प्रकार ये हमारा एक बेड हो गया और आप मानकर चलिए कि ये कम से कम 20 से 25 ट्रॉली खाद होगा जो हम अगले 45 दिन में तैयार कर देंगे। किस प्रकार करेंगे? हमारे पास एक डिकम्पोजर है, उसे आप डिकम्पोजर भी कह सकते हैं। डिकम्पोजर क्या होता है? किसी भी डिकम्पोजर में आपको मिलेंगे ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया। ये ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया को आपको क्या करना है कि 20 क्विंटल के लिए जो 20 क्विंटल वेस्ट है उसको सड़ाने के लिए आपको चाहिए 100 ग्राम बैक्टीरिया, यानी 100 ग्राम उनका पाउडर। उस 100 ग्राम को आप 100 लीटर पानी में डालिए और उसमें मिला दीजिए 1 किलो गुड़। अब आपको उस मिक्सचर को यानी 20 क्विंटल के लिए 100 ग्राम लीजिए और 100 लीटर पानी में उसको घोल लीजिए और उसको रख दीजिए 5 दिन तक एक जगह पर। सुबह शाम उसको चलाइए तो उसमें जो बैक्टीरिया होंगे उनकी संख्या बहुत अधिक बढ़ जाएगी। हमने 4000 लीटर इस प्रकार पिछले 6 दिन में तैयार किया है। उस 4000 लीटर को अभी हमारा टैंक आएगा, ट्रैक्टर चला गया है उसे लेने, और हम इसके ऊपर उसको डाल देंगे। तो हम इसमें लगभग 2000 लीटर से 2500 लीटर इसमें डालेंगे और 1500 लीटर उस दूसरे वाले में डालेंगे, उसको भी इसी तरह से एकसार कर देंगे। इसके बाद क्या क्रिया होगी कि जैसे ही हम वो डालेंगे तो अगले 15 दिन में इसका अंदर का तापमान 70 डिग्री सेल्सियस को क्रॉस कर जाएगा, यानी इससे कम तो बिल्कुल भी नहीं रहेगा। इस 70 डिग्री सेल्सियस होने के आपके क्या होंगे, जितने भी हानिकारक पैथोजेंस हैं या जो सीड है, कुछ जो बचे हुए जो हमारे वीड होते हैं, जो खरपतवार होती है, उनके बीज हैं, वो सभी खत्म हो जाएंगे।
और 20 दिन के बाद आपका दोबारा से ये ठंडा हो जाएगा, इसका टेम्परेचर कम हो जाएगा। हम इसको चेक करेंगे 20 दिन के बाद। 20 दिन के बाद ये ठंडा हो जाएगा और हानिकारक पैथोजेंस खत्म हो जाएंगे और जो हमारे बीज हैं वो भी खत्म हो जाएंगे, पटक जाएंगे अंदर के अंदर ही। और इसका रंग कैसा होगा आइए मैं दिखाता हूँ। ये लगभग 20 दिन से ज़्यादा का है, इसे 4-5 दिन हो गए। आप देखिए, इसको अच्छी तरह से देखिए कि इसका रंग कैसा हो गया। अब ये बिल्कुल ठंडा है। अभी 2 दिन पहले हमने इसकी पलटी करवाई है। जब ठंडा हो गया तो इसको पलटी कराकर और इस प्रकार लगा दीजिए, आपको दिखाई दे रहे होंगे दो ढेरे। ये हमारा करीब 25-30 ट्रॉली इसमें खाद होगा। अगले 15 दिन में मैं आपको दिखाऊंगा कि ये बिल्कुल भुरभुरा खाद बनकर तैयार हो जाएगा। ये है हमारी क्रिया, जो कि 45 दिन में हम गोबर, जो हमारे फूल पौधों और पेड़ों के पत्ते मिलते हैं यानी उनका वेस्ट मिलता है, और जो हमारा जो मशरूम है उसका वेस्ट होता है, उन तीनों को मिलाकर एक अति उत्तम खाद बनाते हैं। हमारे यहाँ खाद की रिक्वायरमेंट इतनी है कि हम केचुए खाद में नहीं पूर्ति कर सकते और न उसकी आवश्यकता है। मैं आपको एक वीडियो में ये भी दिखाऊंगा कि इसमें नाइट्रोजन की कितनी मात्रा है, फास्फोरस की कितनी है और पोटेशियम की कितनी है और अन्य तत्वों की कितनी है। इसमें जो सूक्ष्म तत्व है, मुझे उम्मीद है वो भी बहुत अच्छे होंगे। हाँ, जो ये बैक्टीरिया है जो हम लाते हैं वो हमें दो कंपनी ने टेस्ट के रूप में प्रोवाइड कराया है और ठीक पंद्रह दिन बाद हम इसका रिजल्ट भी डिक्लेयर करेंगे, आपके सामने दिखाएंगे। मुझे पूरी उम्मीद है जिस प्रकार इन्होंने ये सड़ाया है इसको, ये देखिए इसको, तो अगले पंद्रह दिन में ये बहुत अच्छा खाद बन जाएगा, जिसे हम अपने ड्रैगन फ्रूट, अमरूद के बाग और जितनी भी हमारी खेती है उस सब में प्रयोग करेंगे। और जैसे ही ये कार्बन वाला अच्छा परिष्कृत खाद आप डालेंगे तो आपकी ज़मीन का पीएच कम होगा, उसकी जो विद्युत चालकता है यानी ईसी है वो भी कम होगी और ऑर्गेनिक कार्बन की मात्रा बढ़ेगी। और जब ऑर्गेनिक कार्बन की मात्रा बढ़ती है तो मिट्टी के पानी ग्रहण करने की या पानी रोकने की क्षमता भी बढ़ेगी और पौधे अच्छे होंगे और जो भी आप उनमें केमिकल फर्टिलाइज़र डालते हैं वो पूरी तरह से उनमें उपयोग में आएंगे। किसान साथियों, ये जो हमारा बैक्टीरिया है ना ये waste decomposer है, ना ये आईआरआई का डिकम्पोजर है और न ही ये किसी और का है। हमने इसको टेस्ट कराकर मंगवाया है। इसमें ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया कोई भी ये नहीं बताता कि आपके waste decomposer में क्या है। ये भी डिकम्पोजर का अर्थ होता है जो किसी भी चीज को डिकम्पोज करे। कोई भी ये नहीं बताता कि इसमें कौन सा बैक्टीरिया है।
हम बता रहे हैं ये ग्राम पॉजिटिव बैक्टीरिया है, कौन सी स्पेसीज है हमें इसमें नहीं जाना है। अगर ये अच्छा काम करता है तो आप भी प्रयोग कर सकते हैं, इच्छा आपकी है। अभी देखिए जो ये टैंकर आया है इसमें 4000 लीटर जो हमारा वो बैक्टीरिया का कल्चर है वो बना हुआ है। अब इसे हम इन दो ढेरी पर डालेंगे और उसके बाद जिस प्रकार हमने पराली से कह दिया है, पराली से ढक देंगे। हमारा ये भी कार्यक्रम है कि ये इतना बड़ा जो प्लाट है इसके आधे हिस्से में हम ऊपर इसे टीन से छपाई करेंगे ताकि 12 के 12 महीने पानी से बचाव हो सके और धूप से बचाव हो सके, ढकने के लिए हमें पराली की आवश्यकता ना हो और हमारा खाद हर महीने तैयार होता रहे, हमें बारिश से भी फर्क ना पड़े और हमें धूप से भी फर्क ना पड़े। इसी के साथ विदा लेता हूं। धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।